हिजाब को लेकर जारी विवात को लेकर एक बार फिर से AIMIM सांसद अजदुदीन OVC का बयान सामने आया है। उनोंने सवाल किya क्या हिजाब मुसल्मानों के पिछरेपन को दर्शाता है और पूछा कि क्या मुसलिम महिलाएं देश के विकास में योगदान नहीं दे रही है। उन्होंने कहा जिसे बिकिनी पहनना है वो पहने आप क्यों चाहते हो मेरी बेटी हिजाब उतारे और मैं दाड़ी कटवालू। हिजाब बैन पर बंटे हुए फैसले के बाद अपने संबोधन में ओवैसी ने कहा कि अगर मुसलिम महिलाएं अपना सिर ढखना चाती है तो इसका मतलब यहां नहीं है कि वे अपनी बुद्धी को ढख रही है। उन्होंने कहा कि मुसल्मान छोटे बच्चों को हिजाब पहनने के लिए मजबूर कर रही है। सिर दर्ध और पेट दर्ध हुआ जब मैंने कहा कि इस देश को एक दिन हिजाब पहनने वाला प्रधान मंत्री मिलेगा। मैं ऐसा क्यों नहीं कहूँ? यहां मेरा सपना है. इसमें गलत क्या है? लेकिन आप कह रहे हैं हिजाब नहीं पहनना चाहिए। फिर क्या पहनना है? बिकिनी? आपको वहाँ भी पहनने का अधिकार है। आप क्यों चाहते हैं कि मेरी बेटिया अपना हिजाब उतार दे और मैं अपनी दाड़ी मुनवाओ?